पतंजलि या दिव्य पतंजलि भारत की मशहूर आयुर्वेदिक दवाएं और दूसरे खाद्य पदार्थ बनाने वाली कंपनी है, जो भारत के प्रसिद्ध योग गुरु बाबा रामदेव द्वारा शुरू की गई थी। अब ये कंपनी इतनी तरक्की कर चुकी है कि ये एक अंतर्राष्ट्रीय दवा कंपनी बन चुकी है और विश्व भर में इसके उत्पाद अपनी पकड़ तेजी से बनाते जा रहे हैं। दिव्य पतंजलि के बारे में सबसे प्रमुख बात यह है कि इस कंपनी के उत्पाद न केवल अफोर्डेबल है, बल्कि प्रभावी भी हैं। कई सालों पहले बाबा रामदेव ने ये कहा था कि वो आयुर्वेद को घर घर तक सस्ते दामों तक पहुंचाएंगे और आज ये बात बिल्कुल सच हो चुकी है। पतंजलि का लगभग हर उत्पाद दूसरी आयुर्वेदिक दवा कंपनियों द्वारा बनाए गए उत्पादों से सस्ता है और भारत के अधिकतर लोग इस कंपनी के प्रोडक्ट्स को पसंद करते हैं। पतंजलि के एलोवेरा जेल के बारे में कौन नहीं जानता होगा। शायद ही कोई मेडिकल या जनरल स्टोर ऐसा होगा जहां पतंजलि के कॉस्मेटिक से संबंधित उत्पाद उपलब्ध न हो। पतंजलि ने पौरुष दुर्बलता से संबंधित विभिन्न बीमारियों के लिए भी आयुर्वेदिक दवाएं बनाई हैं। आयुर्वेद में Vajiaran की कॉन्सेप्ट प्राचीन काल से ही है, जिसमें पुरुष के शरीर को इतना शक्तिशाली होना चाहिए जैसे घोड़े के शरीर में शक्ति होती है, और जैसे घोड़ा थकता नहीं है वैसे ही पुरुष भी ऊर्जावान, वीर्यवान और शक्तिवान होना चाहिए। दिव्य पतंजलि ने Vajiaran के विभिन्न शास्त्रीय आयुर्वेदिक योगों को मार्केट में उतारा है, जैसे धातु पौष्टिक चूर्ण, दिव्य शिलाजीत, दिव्य मूसली पाक, कोंच पाक इत्यादि। इसके अतिरिक्त दिव्य पतंजलि ने आयुर्वेदिक योगों से प्रेरित अपने पेटेंटेड उत्पाद भी पुरुषों की यौन दुर्बलता दूर करने के लिए बाजार में प्रस्तुत किए हैं, जैसे पतंजलि दिव्य यौवनमृत टैबलेट, दिव्य यौवन चूर्ण, यौवन गोल्ड कैप्सूल आदि। क्या पतंजलि ने कोई ling ki malish का तेल भी मार्केट में लॉन्च किया है? चलिए इस बारे में बात करते हैं। अभी तक पतंजलि का कोई समर्पित तेल ऐसा मार्केट में नहीं आया है जो ling ki malish के लिए हो, जैसे हिमालय का हिमकोलिन जेल आता है, बैद्यनाथ का वीटा एक्स तेल, ट्रस्टवाइंट फॉर्मा का हॉर्शेल तेल या फिर डाबर का शिला एक्स तेल। काफी लोग यह जानना चाहते हैं कि क्या दिव्य पतंजलि का भी कोई लिंग वर्धक तेल या लिंग में कठोरता बढ़ाने वाला तेल बाजार में उपलब्ध है। क्या वो इसको किसी वेबसाइट से खरीद सकते हैं या अपनी लोकल मार्केट से खरीद सकते हैं? यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे कि पतंजलि के यूं तो कई तरह के तेल मार्केट में भी उपलब्ध है, लेकिन पतंजलि का कोई भी ऐसा तेल नहीं है जिसके बारे में पतंजलि ने यह कहा हो कि उसको पुरुष लिंग पर मालिश के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है या इसका इस्तेमाल लिंग के ढीलेपन को दूर करने में किया जा सकता है। पतंजलि ने ऐसा क्यों किया? क्यों पतंजलि ने ऐसा कोई समर्पित तेल लॉन्च नहीं किया जो पुरुष अंग के अभ्यंग के लिए प्रयोग किया जा सके? ऐसे सवाल अब आपके मन में आएंगे। हो सकता है कि पतंजलि की पाइपलाइन में ऐसा कोई तेल हो जो वह ling ki malish के लिए लॉन्च करने वाले हो, क्योंकि आयुर्वेद में अभ्यंग की संकल्पना शुरू से ही है। अभ्यंग अर्थात शरीर की मालिश के माध्यम से शरीर की नसों, मांसपेशियों और हड्डियों को मजबूत बनाया जा सकता है। यही कारण है कई शास्त्रीय आयुर्वेदिक तेल उपलब्ध हैं। पतंजलि ने भी इन शास्त्रीय आयुर्वेदिक तेलों को अपने बैनर तले लॉन्च किया हुआ है। इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ चुनिंदा ऐसे तेल लेकर आए हैं जिनके घटक द्रव्यों का अध्ययन करने पर हम इस निष्कर्ष पर पहुँच सकते हैं कि अगर आप इन तेलों की लिंग पर मालिश करते हैं तो उससे लिंग को मजबूती मिलेगी, लिंग की मांसपेशियाँ दृढ़ होंगी और लिंग में रक्त प्रवाह बढ़ेगा। इसमें सबसे पहले आता है दिव्य mahamash tel. दोस्तों, mahamash tel एक पुराना आयुर्वेदिक शास्त्रीय योग है। ये एक आयुर्वेदिक नुस्खा है जो मुख्य रूप से अगर किसी अंग को लकवा हो गया हो उस पर मालिश के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ताकि उस अंग का खराब हो गया स्नायु तंत्र ठीक हो सके और उस अंग में रक्त प्रवाह बढ़ सके। देखा जाए तो ling ki malish का उद्देश्य भी नसों में रक्त प्रवाह बढ़ाना और उसकी मांसपेशियों को दृढ़ बनाना होता है। mahamash tel की लिंग पर मालिश करने से लिंग में ढीलापन दूर किया जा सकता है और लिंग में तनाव बढ़ाया जा सकता है। mahamash tel के घटक द्रव्य भी बहुत अच्छे हैं। इसमें कई सारी शक्तिशाली जड़ी बूटियों का प्रयोग किया गया है, जैसे विदारीकंद, हल्दी, गोखरू, जीवंती, अश्वगंधा आदि। और साथ ही इसमें दशमूल का भी प्रयोग किया गया है। दशमूल अपने आप में एक शक्तिशाली आयुर्वेदिक योग है जिसमें 10 पौधों की जड़ों का प्रयोग किया जाता है। दशमूल शरीर में रक्त प्रवाह बढ़ाता है, पित्तनाशक है, शरीर में सूजन को कम करता है, जोड़ों के दर्द में भी फायदेमंद होता है। तो दशमूल चूंकि mahamash tel में है तो mahamash tel लिंग की मालिश के लिए एक बहुत ही अच्छा तेल साबित हो सकता है। इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है सोमराजी तेल। दिव्य सोमराजी तेल भी एक आयुर्वेदिक शास्त्रीय तेल है जिसका प्रयोग मुख्य रूप से त्वचा की बीमारियों को दूर करने में किया जाता है। जैसे स्किन में हो जाने वाले कई तरह के इन्फेक्शन होते हैं, गठिया होता है। अगर एक तरह से देखा जाए तो जब तक लिंग की त्वचा स्वस्थ नहीं होगी तो उसमें उपस्थित जो रक्त नलिकाएं होंगी उनको पूरा पूरा पोषण नहीं मिल पाएगा और कहीं ना कहीं संक्रमण के कारण उनमें रक्त के थक्के बनने शुरू हो जाएंगे। लिंग के चारों तरफ फैली हुई ये रक्त नलिकाएं ही लिंग का जो अंदरूनी इरेक्टाइल टिश्यू होता है उसको ब्लड सप्लाई करती हैं। दिव्य सोमराज तेल में हल्दी, दारू हल्दी, सरसों, अमलतास आदि घटक द्रव्यों का प्रयोग किया गया है। तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे ऐसी ही एक और क्लासिकल आयुर्वेदिक औषधि दिव्य सहचरादी तेल के बारे में। सहचरादी तेल एक शक्तिशाली आयुर्वेदिक शास्त्रीय तेल है जिसका प्रयोग मांसपेशियों और नसों के विकारों को दूर करने के लिए किया जाता है। इस तेल का इस्तेमाल भी लिंग की मालिश के लिए किया जा सकता है क्योंकि यह लिंग की मांसपेशियों को शक्ति दे सकता है और लिंग में रक्त प्रभाव बढ़ा सकता है, जिसके फलस्वरूप लिंग में तनाव की मात्रा बढ़ती है। दिव्य सहचरादी तेल में कई बहुमूल्य जड़ी बूटियों का प्रयोग किया गया है। अब लास्ट में हम बात करेंगे पतंजलि दिव्य Tejas Telum के बारे में। यह तेल पतंजलि का एक पेटेंटेड प्रोडक्ट है जो आयुर्वेदिक शास्त्रीय योगों से प्रेरित हो सकता है, लेकिन इसके जो घटक द्रव्य है वह पतंजलि के अपने हैं। अगर Patanjali Tejas Telum के घटक द्रव्यों पर नजर डाली जाए तो इसमें ज्यादातर शक्तिवर्धक और सुरक्षित तेलों का प्रयोग किया गया है जो विभिन्न पौधों से प्राप्त किए जाते हैं, जैसे बादाम का तेल, जैतून का तेल, अखरोट, सूरजमुखी, सोयाबीन, मूंगफली, सरसों और एरंड या कैस्टर का तेल। दोस्तों, यूं तो तेजस तेलम का इस्तेमाल सिर की मालिश के लिए किया जाता है और पूरे शरीर की मालिश के लिए किया जा सकता है, क्योंकि ये हड्डियों और मांसपेशियों को ताकत देने के लिए ही बनाया गया है। यह स्किन को हाइड्रेट करता है और त्वचा की ऊपरी सतह को पेनिट्रेट करते हुए अंदर तक जाता है, नसों को शक्ति देता है और हड्डियों को मजबूत बनाता है। यह एक मल्टीपर्पस मसाज ऑयल है जो न केवल शरीर की मालिश के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, बल्कि लिंग की मालिश के लिए भी ये तेल काफी उपयोगी साबित हो सकता है, क्योंकि अगर घटक द्रव्य की बात की जाए तो इसके सभी घटक द्रव्य पोषक तत्वों से भरपूर हैं, जैसे ओमेगा थ्री फैटी एसिड, विभिन्न विटामिन्स और मिनरल्स। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में बस इतना ही। फिर से एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ आऊंगा। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। धन्यवाद।